अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाएँगे baigan ka bharta तीखा और चटपटा, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। बहुत से लोग इसे baigan ka bharta और बैगन का चोखा भी बोलते हैं। अगर आप सबको भी बैगन का चोखा यानी भरता तीखा चटपटा ये रेसिपी बनाना है तो मेरा पूरा वीडियो ज़रूर देखना। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। Baigan ka bharta बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज का बैगन ले लिया है, दो टमाटर ले लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, हम लेंगे एक चाकू और जो हमने बैगन को लिया है इस तरह से बीच से ऐसे पहले हम कट करके इसे देखेंगे, नहीं तो बहुत से बैगन अंदर से ख़राब रहते हैं। तो सबसे पहले हम बैगन को कट करके देखेंगे। इस तरह से बैगन जो है अंदर से बिल्कुल ठीक है, अंदर से ख़राब भी नहीं है। तो इसी तरह से हमने जो दूसरे बैगन को लिया है उसे भी हम चाकू से इस तरह से कट कर लेंगे। बैगन को मैंने अच्छे से कट कर लिया है, ये अंदर से ठीक है, ख़राब बिल्कुल भी नहीं है। इसी तरह से तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। सबसे पहले हम गैस को ऑन कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है जाली वाला एक स्टैंड, जिस पे हम बैगन और टमाटर को भूनेंगे भरते के लिए। गैस पे मैंने स्टैंड को रख दिया है। तो जो हमने बैगन को कट कर लिया है चार पीसेस में, तो चार पीस को हम चारों कोने के तरफ में इस तरह से रख देंगे। और जो हमने दो टमाटर लिया है ना, उसे बीच वाली जो जगह खाली है उसमें हम दोनों टमाटर को रख देंगे इस तरह से। अब जो हम इसका भरता बनाएँगे, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है भूनकर। तो हम स्टैंड को इसी तरह से अलटते पलटते हुए चारों तरफ से इसे सेक लेंगे। गैस को ऑन रहने देंगे। जो हमने बैगन को रखा था इस तरह से भूनने के बाद ये एक तरफ थोड़ा सा पक गया है। तो अभी से हम दूसरी तरफ भी बैगन और टमाटर को हाथों से इस तरह से पलट देंगे। गैस को धीमा रखेंगे। इसी तरह से फिर से हम ऐसे पकड़ के चारों तरफ घुमा के इस तरह से इसे हम सेकेंगे तो ये अंदर से अच्छे से पक जाएँगे, कच्चे बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं स्टैंड को किस तरह से पकड़ के चारों तरफ इसे हमने अच्छे से भून लिया है। पूरे पाँच से छः मिनट लगे इसे भूनने में इस तरह से, और ये बहुत ही अच्छे से अंदर पक गए होंगे। तो अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद जो है मैं इसका छिलका निकाल दूंगी। जैसे कि ये ऊपर का छिलका है, तो यहाँ पे जितने भी छिलके ऊपर से जल के काले हो गए हैं, इस तरह से मैं इसका छिलका अपने हाथों की मदद से निकाल दूंगी। इसका छिलका भी बहुत आसानी से निकल जाता है। तो इसी तरह से करके हम सा-, सारे बैगन के छिलके को निकाल देंगे।
टमाटर के छिलकों को भी हम अच्छे से निकाल देंगे और इस तरह इसे हम थोड़ा सा हाथों से मैश कर लेंगे, तब इसे हम मैसर से मैश करेंगे। अगर हम इस तरह से baigan ka bharta बना रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप चाहें तो इसमें आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने आलू नहीं, बस baigan ka bharta यानी कि बैगन का चोखा बनाया है जो तीखा और चटपटा बनाएँगे, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो हाथों से हमने इस तरह से टमाटर को भी मैश कर लिया। अब हम यहाँ पे ले लेंगे मैसर और इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। ये टमाटर जो है, बैगन दोनों चीज़ें जो हैं अच्छे से मिल जाएं। इसी तरह से हमने इसे अच्छे से मैश कर लिया है, ये देखिए। तो अब इसे हम चलते हैं फ्राई करने। तो पैन में मैंने तेल डाल दिया है, तेल अच्छे से गर्म है। एक चम्मच डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ लहसुन और एक चम्मच डालेंगे कद्दूकस किया हुआ अदरक। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा बैगन के भरते में। यहाँ पे मैंने थोड़े से कड़ी पत्ते डाल दिए हैं, कड़ी पत्ता से भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अब इसे हम चम्मच से चला देंगे, हल्का लाल होने तक फ्राई करेंगे। इस तरह से लहसुन और अदरक अच्छे से लाल हो गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने पाँच से छः हरी मिर्च को कट करके डाल दिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। ये सबसे जो हम तड़का लगा रहे हैं, इससे baigan ka bharta बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। जो तीखा चटपटा आप खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो इसी तरह से हम प्याज को भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे चाट मसाला, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर। इन सब मसाले को जैसे ही डालेंगे वैसे ही जो हमने बैगन को मैश करके रखा है इसमें हम डाल देंगे। नहीं तो जो हमने पाउडर वाले मसाले डाले हैं वो उसमें जल जाएगा। तो जल्दी से हम इसमें डाल देंगे बैगन और ये टमाटर वाला भरता और इसी तरह से हम इसे अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे। सारी चीज़ें बैगन में इस तरह से मिल जाएं। और ये हमने इसे अच्छे से मिला लिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे धनिया की पत्ती और ऊपर से डाल देंगे इसमें एक चम्मच से कम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे। बस दो मिनट और पकाएंगे इस तरह से। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी और तीखा चटपटा baigan ka chokha बन के रेडी हो गया है। आप इसे अपने घर पे बनाइए, फैमिली के साथ में खाइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वीडियो आप सबको कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you.